हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम jagvinder है। चलिए इस video में हम जानते हैं कि अगर हमने disk Quota कॉन्फ़िगर कर रखा हो तो हम किसी खास यूजर के लिए exception कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो इसके लिए जैसे कि लास्ट video में आपने देखा होगा कि अगर मैं सी ड्राइव में जाता हूं तो मैंने यहाँ पे कोटा एनेबल किया था जो कि 10 KB उसकी टेस्टिंग करके देखी थी और वो जो वो कोटा था वो हमारा बिल्कुल यूजर्स के ऊपर अप्लाई हो रहा था। जब भी वो फोल्डर क्रिएट करते थे मोर देन 10 KB तो उसको वो नहीं कर पा रहे थे। अगर मैं चाहता हूँ कि कोई यूजर इस लिमिट से ज़्यादा का डेटा क्रिएट कर सकें, ज़्यादा हार्ड डिस्क यूज़ कर सके, तो उसके लिए मैं यहाँ पे कोटा एंट्री कर सकता हूँ। तो इसके लिए मैं कोटा एंट्री पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे हमें दिखा रहा है कि किस कोटा का क्या, किस यूज़र का क्या स्टेटस है यहाँ पे। जैसे कि आप देखिए यहाँ पे आपके किंग के एडमिनिस्ट्रेटर हैं टेस्ट यूज़र वन, जो लास्ट video में हमने देखा था और उसका लिमिट जो बता रहा है कि कोटा लिमिट टेन के बी है, वार्निंग लेवल्स ये हैं। तो आप देखिए कि एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर कोटा अप्लाइड नहीं है, नो लिमिट की यहाँ ऑप्शन आ रही है। मैं कोटा पे जाता हूँ और यहाँ पे है एक ऑप्शन न्यू कोटा एंट्री, इसको क्लिक करता हूँ और उस यूजर का या मल्टीपल यूजर्स के नेम मैं यहाँ एंटर कर सकता हूँ, जैसे कि टेस्ट वन और टेस्ट टू है। इनको ओके करता हूँ तो देखिए दोनों एक साथ ऐड हो गए, या मल्टीपल यूजर्स आप ऐड कर सकते हैं, बट टेस्ट वन के लिए यहाँ पे ऑलरेडी एक एंट्री बनी हुई है। तो या तो मैं इसको एडिट करूँ जो ऑलरेडी एंट्री बनी हुई है, या डिलीट करूँ और फिर ऐसे क्रिएट करूँ। लेकिन मैं चाहता हूं कि टेस्ट यूजर तो इसको ना क्रिएट, टेस्ट यूजर वन तो ना क्रिएट कर पाए, बट टेस्ट यूजर टू के लिए हम एक exception क्रिएट करते हैं। तो मैं ओके प्रेस करता हूं और इसकी लिमिट बढ़ा के 10 MB कर देता हूं और वार्निंग लेवल 9 MB पे सेट करता हूं, ओके करता हूं। तो देखिए हमारे टेस्ट यूजर टू के लिए एक एंट्री क्रिएट हो गई है। देखिए यहाँ पे टेस्ट यूजर टू और उसका test user two at the rate king dot com आपको दिखा रहा है और उसके बाद अमाउंट यूज दिखा रहा है, तो लिमिट्स बता रहा है 10 MB और 9 MB, जबकि टेस्ट यूजर वन के केस में ये 10 KB और 9 KB है। तो चलिए इसको क्लाइंट पे जाके टेस्ट कर लेते हैं। तो मैं इस समय लॉगिन हूँ as a test user one और एक्सेस करता हूँ हमारे सर्वर से फोल्डर को 192.168.1.254। देखिए ऊपर आ भी रहा है टेस्ट वन। तो देखिए ये shared folder खुल गया है। यहाँ पे मैं एक न्यू बिटमैप इमेज क्रिएट करता हूँ, कुछ भी नाम देता हूँ और इसको एडिट करता हूँ और यहाँ से कलर फिल कर देते हैं इसमें और इसको सेव करते हैं। तो आपको देखिए मैसेज आ रहा है कि डिस्क फुल वाइल एक्सेसिंग। ऐसा इसलिए है क्योंकि टेस्ट यूजर वन को आपको याद होगा, अगर हम सर्वर में देखें कि इसकी लिमिट जो है वो 10 KB और 9 KB है, और जबकि अब ये जो बिटमैप इमेज फाइल है इसका जो साइज होगा, जैसे कि हमने लास्ट video में देखा था मोर देन 350 KB इसका साइज था, तो इसलिए इसको बना नहीं पा रहा है। तो चलिए यही काम हम टेस्ट यूजर टू के लिए करके देखते हैं। तो इसके लिए मैं स्विच यूजर करता हूं और लॉगिन करता हूं as a test user two और यहाँ पे इसका पासवर्ड देता हूं।
और इससे भी शेयर फोल्डर को एक्सेस करता हूँ। हमारे सर्वर का आईपी एड्रेस और शेयर का नाम टेस्ट वन एंटर प्रेस करते हैं तो ये फोल्डर ओपन हो गया है जो shared folder है। और अब इस पर राइट क्लिक करके एक नया बिटमैप इमेज क्रिएट करते हैं, कुछ भी उसका नाम देते हैं और उसको एडिट करते हैं और इसमें कुछ कलर फिल करते हैं और फाइल को सेव कर देते हैं। तो ये सेव हो गया है और देखिए इसका साइज मोर देन 350 KB है। ऐसा इसलिए हो पा रहा है क्योंकि ये जो यूजर है टेस्ट यूजर टू, इसकी जो कोटा लिमिट है वो है 10 MB। देखिए जरा हम सर्वर के ऊपर दोबारा चलते हैं और देखिए यहाँ पे सर्वर पे जरा इसको रिफ्रेश करते हैं तो आपको बताएगा कि कितना स्पेस, देखिए अमाउंट यूज्ड उतना बता रहा है 353 KB और इसकी जो लिमिट है वो 10 MB है। तो इस तरीके से इस video में आपने सीखा कि कैसे हम किसी पर्टिकुलर यूजर या मल्टीपल यूजर्स के लिए कोटाज में exceptions क्रिएट कर सकते हैं थ्रू कोटा एंट्रीज। तो इस video में इतना ही। Thanks for listening.